नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel jardhari classes में। दोस्तों ये करंट अफेयर 2022 की मैराथन वीडियो होने वाली है, जिसमें उत्तराखंड 2022 का कंप्लीट करंट अफेयर यहाँ पर दिया गया है। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की वीडियो का क्वेश्चन नंबर एक है, उत्तराखंड का नौवां नगर निगम का दर्जा किसे दिया गया? तो जो उत्तराखंड का नौवां नगर निगम है इसका दर्जा मिला है श्रीनगर को। तो सी ऑप्शन इसका सही जवाब है। तो श्रीनगर को दर्जा मिला है नौवां नगर निगम का और ये मिला इसे 31 दिसंबर 2021। तो 31 दिसंबर 2021 को जो नगर पालिका, अभी तक नगर पालिका था श्रीनगर, और इसको अब उच्चीकृत करते हुए नगर निगम बना दिया गया है। तो अब कुल मिला के 9 नगर निगम हो गए हैं। कौन कौन से हैं? देहरादून हो गया, हल्द्वानी, हरिद्वार, रुद्रपुर, काशीपुर, रुड़की, ऋषिकेश, कोटद्वार और श्रीनगर। तो श्रीनगर नवा नगर निगम का दर्जा इसे मिल गया है। दोस्तों जो करंट अफेयर की ई बुक है वो हम, हम आपके लिए बना चुके हैं और उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहां से आप ले सकते हैं। कंप्लीट 2022 का वार्षिकांक वहां से आपको देखने को मिल जाएगा। तो दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं कि उत्तराखंड में किसे साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 के लिए चुना गया है? तो 2021 का साहित्य अकादमी जो पुरस्कार है ये किसे चुना गया है? तो ये है आपके देवेंद्र मेवाड़ी। तो देवेंद्र मेवाड़ी को साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 के लिए चुना गया। तो 2021 का इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया। ये कहाँ के हैं? तो नैनीताल जिले के हैं और इन्हें 2021 का साहित्य अकादमी पुरस्कार के लिए चुना गया। इनके जो आत्मकथात्मक संस्करण है जिनके लिए दिया गया है, मेरी यादों का पहाड़, मेरी यादों का पहाड़। तो मेरी यादों का पहाड़ के लिए इन्हें ये साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 दिया गया है। और इनकी जो अन्य कृतियां हैं, विज्ञान और हम, विज्ञान नामा है, मेरी विज्ञान डायरी है, सूरज के आंगन में और सौरमंडल के सैर, तो ये इनकी कुछ प्रमुख कृतियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3। तो क्वेश्चन नंबर 3 क्या है? उत्तराखंड के मुख्य सूचना आयुक्त निम्नलिखित में कौन बने? तो जो मुख्य सूचना आयुक्त है ये बन गए हैं अनिल चंद्र पुनेठा। तो अनिल चंद्र पुनेठा उत्तराखंड के मुख्य सूचना आयुक्त बने हैं। और इससे पूर्व क्या थे? मुख्य सचिव थे अनिल चंद्र पुनेठा। इससे पहले मुख्य सचिव थे कहाँ के? तेलंगाना के। और उत्तराखंड के जो प्रथम सूचना आयुक्त थे ये कौन है? तो ये थे आर एस टोलिया। तो आर एस टोलिया सबसे पहले जो प्रथम सूचना आयुक्त थे उत्तराखंड के, तो आर एस टोलिया थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4, उत्तराखंड के किस सदस्य को भारतीय युवा विज्ञान अकादमी के लिए चयनित किया गया? तो यह है डॉक्टर अरुण जुगरान। तो सी ऑप्शन इसका सही जवाब है। डॉक्टर अरुण जुगरान को भारतीय युवा विज्ञान अकादमी के लिए चयनित किया गया। ये कहाँ के हैं? तो गोविंद वल्लभ पंत जो राष्ट्रीय हिमालय पर्यावरण संस्थान है श्रीनगर के, तो यहाँ के वैज्ञानिक है डॉक्टर अरुण कुमार जुगरान और पांच साल के लिए भारतीय युवा विज्ञान अकादमी के सदस्य के रूप में इन्हें चयनित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण एनटीसीए, राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण की 2021 की रिपोर्ट के अनुसार उत्तराखंड में बाघों की संख्या कितनी है? तो उत्तराखंड में बाघों की संख्या है 442। तो 442 उत्तराखंड में बाघों की संख्या है। तो अगर बाघों की संख्या की बात करें तो पहले स्थान पर है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में है 526, तो 526 बाघों की संख्या है मध्य प्रदेश में। इसके बाद कर्नाटक है 524 और इसके बाद तीसरे नंबर पे उत्तराखंड आता है 442। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, संस्कृति युवा संस्था की ओर से निम्न में से किसे साहित्य गौरव सम्मान से सम्मानित किया गया? तो किसे किया गया? तो डॉक्टर मीनू पाराशर। तो ए ऑप्शन इसका सही जवाब है। डॉक्टर मीनू पाराशर को संस्कृति युवा संस्था की ओर से साहित्य गौरव सम्मान से सम्मानित किया गया। ये किस क्षेत्र से संबंधित है? तो हिंदी साहित्य के क्षेत्र में अपने विशिष्ट कार्य के लिए इन्हें ये जो पुरस्कार है चुना गया। और ये कहाँ की है? हरिद्वार से जन्मी है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, वर्ष 2022, तो वर्ष 2022 में गणतंत्र दिवस पर राजपथ पर होने वाली परेड में इस बार देवभूमि उत्तराखंड की कौन सी झांकी नजर आई? तो कौन सी झांकी इस बार नजर आई थी? 2022 का जो गणतंत्र दिवस था उस पर राजपथ में परेड के दौरान देवभूमि उत्तराखंड की कौन सी झांकी नजर आई थी? तो उत्तराखंड ने क्या प्रदर्शन किया? तो डोबरा चांटी पुल का प्रदर्शन उससे वहां पर किया गया। ये झांकी डोबरा चांटी पुल की झांकी राजपथ में दिखाई गई थी गणतंत्र दिवस के मौके पर। अगर बात करें अब तक, तो राज्य गठन के बाद अब तक तेरह बार उत्तराखंड की झांकी का वहां पर चयन हो चुका है।
2015 की बात करें तो 2015 में क्या झांकी थी? केदारनाथ धाम पुनर्निर्माण की। 2018 में इसके बाद ग्रामीण पर्यटन। 2019 में अनासक्ति आश्रम कौसानी की झांकी थी। 2021 में केदारनाथ धाम की झांकी थी और 2022 में डोबरा चांटी पुल। तो ये झांकी अब तक हो चुकी है, मतलब दिखा दी गई है। तो 2015 से मैंने बता दिया आपको। क्वेश्चन नंबर आठ है, एनसीईआरटी के नए निदेशक कौन बने हैं? तो एनसीईआरटी के नए निदेशक बन गए हैं प्रोफेसर दिनेश प्रसाद सकलानी। तो प्रोफेसर दिनेश प्रसाद सकलानी क्या है? एनसीईआरटी के नए निदेशक बन गए हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, निम्नलिखित में से कौन उत्तराखंड से वर्ल्ड रेस वॉकिंग चैंपियनशिप में भाग लेंगे? तो किन्होंने यहाँ पर भाग लिया है? उत्तराखंड में वर्ल्ड रेस वॉकिंग चैंपियनशिप में भाग किन्होंने लिया है? तो सही जवाब है सूरज पंवार, ए ऑप्शन। की कि राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान एनआईटी उत्तराखंड श्रीनगर के नए निदेशक कौन बने? तो ये बन गए हैं प्रोफेसर ललित अवस्थी। तो प्रोफेसर ललित अवस्थी एनआईटी श्रीनगर के नए निदेशक बने हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, हाल ही में Asian Sikh game international taekwondo प्रतियोगिता में किसने रजत पदक जीता? तो ये जीता है नमन सैनी ने। तो जो Asian Sikh game international taekwondo प्रतियोगिता है तो देहरादून के नमन सैनी ने यहाँ पर रजत पदक जीता है। क्वेश्चन नंबर बारह है, निम्न में से को सुआ काथ कोथ पुस्तक है? तो ये किससे संबंधित है? तो ये है आपकी कुमाऊं बोली संबंधित। तो कुमाऊं बोली की ये पुस्तक है कोसुआ काथ कोथ। तो ये क्या है? ये कुमाऊनी बोली की पहली पुस्तक है। इसका जो प्रमुख क्यों है, ये खास क्यों है? क्योंकि कुमाऊं बोली की ये प्रमुख पुस्तक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्नलिखित में किसे 2022 का बसंत श्री सम्मान प्रदान किया जाएगा? तो बसंत श्री सम्मान किसे प्रदान किया जाएगा? तो सही जवाब है किसे प्रदान किया गया 2022 का? इंदुभूषण कोचगावे। तो इंदुभूषण कोचगावे को बसंत श्री सम्मान प्रदान किया गया 2022 का। तो ये एक सामाजिक कार्यकर्ता है और साहित्यकार है, देहरादून के हैं इंदुभूषण कोचगावे, और इनको 2022 का बसंत श्री सम्मान प्रदान किया गया।
क्वेश्चन नंबर चौदह है, पांचवी इंडो नेपाल अंतर्राष्ट्रीय चैंपियनशिप में किसने स्वर्ण पदक जीता? तो ये जीता संगीता किरोला ने। तो संगीता किरोला ने पांचवी इंडो नेपाल अंतर्राष्ट्रीय चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता। कब हुआ था ये? 28 से 31 जनवरी 2022 को ये नेपाल में हुई थी और इसमें 1500 मीटर की दौड़ में इन्होंने स्वर्ण पदक अपने नाम किया था। क्वेश्चन नंबर 15 है, हाल ही में ओखाण पुस्तक को एशिया व इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड में दर्ज किया गया, इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो ओखाण पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये है डॉक्टर वेणीराम अंथवाल। तो डॉक्टर वेणीराम अंथवाल ओखाण पुस्तक के लेखक हैं जो एशिया व इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड में जिन्हें, जिन्होंने अपना नाम दर्ज किया। तो ये पीजी कॉलेज कर्णप्रयाग में है, इतिहास विभाग के प्राध्यापक हैं। क्वेश्चन नंबर 16 है, वर्ष 2022 में उत्तराखंड के कितने व्यक्तियों को पद्म पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया? तो जो 2022 का पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया तो उत्तराखंड के ये कितने व्यक्ति थे? तो सही जवाब है आपका बी ऑप्शन, चार व्यक्ति। तो चार व्यक्तियों को ये दिया गया था। अब चार व्यक्ति कौन कौन से हैं? तो सबसे पहले है जनरल बिपिन रावत, इनको दिया गया मरणोपरांत, और इन्हें दिया गया पद्म विभूषण। तो पद्म पुरस्कार में जो पद्म विभूषण है ये इन्हें दिया गया सिविल सेवा के क्षेत्र में। इसके बाद पद्मश्री पुरस्कार, तीन व्यक्तियों को पद्मश्री पुरस्कार मिला। कौन कौन से? एक है माधुरी बर्तवाल कला क्षेत्र में, बसंती देवी ये सामाजिक कार्य के क्षेत्र में, और वंदना कटारिया इनको खेल के क्षेत्र में दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 17, निम्न में से उत्तराखंड के किस व्यक्ति को पद्म विभूषण पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया? तो 2022 का जो पद्म विभूषण पुरस्कार था वो थे आपके जनरल बिपिन रावत, जो कि मरणोपरांत दिया गया। क्वेश्चन नंबर 18 है, हाल ही में 22 जनवरी को मोहम्मद सलीम का निधन हो गया, वह थे एक, तो ये क्या थे? तो ये थे एक चित्रकार। मोहम्मद सलीम एक चित्रकार थे जिनको निधन अभी हाल ही में हुआ था और इनका जन्म अल्मोड़ा में हुआ 5 जुलाई 1939, और इन्होंने उन्नीस सौ पचानवे में राज्य ललित कला अकादमी पुरस्कार और 2000 में उत्तरांचल कला पुरस्कार मोहन उप्रेती लोक सांस्कृतिक कला एवं विज्ञान शोध समिति द्वारा पुरस्कार इन्हें मिले थे और इनका अभी हाल ही में निधन हुआ है, मतलब 2022 में इनका निधन हुआ है।
क्वेश्चन नंबर 19 है, हाल ही में गढ़वाल विश्वविद्यालय के 5 शोध छात्रों द्वारा एक क्षुद्र ग्रह खोजा गया, उसका नाम क्या था? तो इस क्षुद्र ग्रह का नाम है P eleven N Y I A. तो डी ऑप्शन जो है तो ये इसका नाम है, जो गढ़वाल विश्वविद्यालय के 5 शोध छात्रों ने एक क्षुद्र ग्रह खोजा जिसका नाम ये रखा गया P eleven N Y I A. तो ये पांच शोध, पांच शोध छात्र हैं जिन्होंने ये क्षुद्र ग्रह खोजा और इसकी रिपोर्ट इन्होंने नासा को दी, जिसे कि नासा ने स्वीकार किया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 है, मौसम संबंधित जानकारी उपलब्ध करवाने के लिए किसान ऐप को किस संस्थान ने लॉन्च किया? तो ये लॉन्च किया आईआईटी रुड़की ने। तो आईआईटी रुड़की ने किसान ऐप लॉन्च किया। क्वेश्चन नंबर 21 है, हाल ही में उत्तराखंड के कितने शिक्षकों को राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद एससीईआरटी द्वारा कला सम्मान से नवाजा गया? तो ये था आपका 17 शिक्षकों को, तो इस सम्मान से 17 शिक्षकों को नवाजा गया। क्वेश्चन नंबर 22 है, उत्तराखंड वन विभाग वन्यजीव संघर्ष को रोकने के लिए निम्नलिखित में कौन सा अभियान शुरू करेगा? तो इसमें यह कौन सा अभियान शुरू करने वाला है? तो ये है आपका गुलदार को दगड़िया अभियान। तो जो उत्तराखंड वन्य जीव वन विभाग है, तो वन्यजीव संघर्ष को रोकने के लिए इन्होंने गुलदार को दगड़िया अभियान शुरू किया है। तो ये निर्णय किसने लिया? तो पिथौरागढ़ में वन विभाग मानव और वन्य जीव संघर्ष, जो मनुष्य और वन्य जीव जो संघर्ष है, इनको रोकने के लिए इन्होंने अभियान शुरू किया, गुलदार को दगड़िया अभियान। क्वेश्चन नंबर 23 है, नशा मुक्ति के लिए निम्न में से किस जिले को राष्ट्रीय पुरस्कार मिला? तो ये मिला उत्तरकाशी जिले को नशा मुक्ति रोकने के लिए, क्योंकि उत्तरकाशी जिले ने नशा मुक्ति के लिए काफी बेहतर कार्य किया है, तो इसलिए इस जिले को यहाँ पर राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है नशा मुक्ति के लिए। और यह पुरस्कार कौन देता है? नई दिल्ली में राष्ट्रीय बाल अधिकारी संरक्षण आयोग और एनबीसी की ओर से ये कार्यक्रम आयोजित किया गया, जिसमें उत्तरकाशी जिले को नशा मुक्ति के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त हुआ। क्वेश्चन नंबर 24 है, निम्न में किसको आईआईटी द्वारा गंगा पुनरुद्धार पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? तो ये मिला राजीव रंजन मिश्रा। तो राजीव रंजन मिश्रा को आईआईटी द्वारा गंगा पुनरुद्धान पुनरुद्धार पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया।
क्वेश्चन नंबर 25 है, हाल ही में उत्तराखंड के किस स्थल से सिंधु घाटी सभ्यता काल से जुड़ी प्रतिमा मिली है? तो ये मिली है यमुना घाटी से। तो उत्तराखंड की जो यमुना घाटी है यहाँ से मिली है सिंधु घाटी सभ्यता काल से जुड़ी प्रतिमाएं। अब यहाँ क्या मिले हैं तो इसकी डिटेल थोड़ा जान लेते हैं। तो जो दून पुस्तकालय है एवं शोध केंद्र, तो इनकी पहल से जो पुरातत्व और इतिहास के शोधकर्मी हैं, तो इन्होंने उत्तरकाशी जिले के बर्नीगाड़, तो बर्नीगाड़ से लगभग लगभग 10 किलोमीटर के आसपास यहाँ पर है देवल गांव, तो यहाँ पर मिला है इन्हें पाषाण निर्मित महिष, जो भैंसा है, तो भैंसे का भैंसा मुखी यहाँ पर क्या है, चतुर्भुज मनुष्य की यहाँ पर एक प्रतिमा मिली है। तो पाषाण निर्मित जो महिष है अर्थात भैंसा मुखी चतुर्भुज मानव प्रतिमा की खोज यमुना घाटी में मिली है इन शोधकर्मियों को। और इससे पहले भी यमुना घाटी में जो सिंधु घाटी सभ्यता है इसके जुड़े अवशेष पहले मिल चुके हैं। तो यमुना घाटी में मिले हैं इस बार, तो क्या मिला है? तो मिला है आपका पाषाण निर्मित जो महिष भैंसा है उसके चतुर्भुज मानव प्रतिमा की खोज मिली है। क्वेश्चन नंबर 26 है, उत्तरांचल नारी शक्ति सम्मान से किसको नवाजा गया? तो ये नवाजा गया बसंती देवी को। तो बसंती देवी को उत्तरांचल नारी शक्ति सम्मान से नवाजा गया। तो कब नवाजा गया इनको? महिला दिवस पर नवाजा गया। तो महिला दिवस पर इन्हें नारी शक्ति सम्मान से नवाजा गया। तो ये क्या है, पर्यावरणविद हैं ये और पद्मश्री से सम्मानित हैं। तो पद्मश्री से भी सम्मानित हैं। तो इस बार इन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया है सामाजिक कार्य के लिए, एक पर्यावरणविद हैं और इन्हें उत्तरांचल नारी शक्ति सम्मान 2022 से भी सम्मानित किया गया। क्वेश्चन नंबर 27 है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर उत्तराखंड की कितनी महिलाओं को कल्याणी सम्मान 2022 से सम्मानित किया गया? तो कल्याणी सम्मान 2022 से कितनी महिलाओं को सम्मानित किया गया है? तो वो 11 महिलाएं हैं। तो 11 महिलाओं को कल्याणी सम्मान 2022 से सम्मानित किया गया। क्वेश्चन नंबर 28 है, पहाड़ी टोपी और पारंपरिक परिधान मिर्जई को खास पहचान दिलाने वाले उत्तराखंड के शिल्पी कैलाश भट्ट, उत्तराखंड के जो शिल्पी है कैलाश भट्ट जी का हाल ही में निधन हो गया। उनका संबंध किस जनपद से? तो इनका संबंध था चमोली जनपद से। तो जो कैलाश भट्ट हैं, जो शिल्पकार थे एक, और इन्होंने पहाड़ी टोपी और जो पारंपरिक परिधान है मिर्जई, इनको खास पहचान दिलाई है और इनका निधन हो गया है हाल ही में 2022 में। और ये जो नाम है इनका कैलाश भट्ट है, शिल्पकार, और ये चमोली जनपद से संबंधित थे।
तो 14 मार्च 2022 को इनका निधन हो गया। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, badminton tournament German open super 300 में भारतीय खिलाड़ी लक्ष्य सेन ने कौन सा पदक जीता है? तो लक्ष्य सेन ने जीता यहाँ पर रजत पदक। तो बैडमिंटन, तो भारतीय जो बैडमिंटन खिलाड़ी हैं लक्ष्य सेन है, तो इन्होंने German open super 300 world federation super series 2022 में रजत पदक, रजत पदक अपने नाम किया है और ये रजत पदक जीतने वाले पहले भारतीय बन गए हैं इस बैडमिंटन टूर्नामेंट में। और इसका आयोजन हुआ था जर्मनी में, मुलहेम जर्मनी में, और 69वां संस्करण था इसका जो ये badminton tournament German open super 300। Question number 30 है, हाल ही में उत्तराखंड की पहली महिला विधानसभा अध्यक्ष बनी है। तो पहली महिला विधानसभा अध्यक्ष कौन बन गई है? ऋतु खंडूड़ी भूषण। तो ऋतु खंडूड़ी भूषण उत्तराखंड की पहली महिला विधानसभा अध्यक्ष बनी। तो ये कहाँ की है? तो उत्तराखंड के पौड़ी गढ़वाल। तो पौड़ी गढ़वाल के हैं ये राधा वल्लभपुरम गांव की ऋतु खंडूड़ी भूषण। क्वेश्चन नंबर 31 है, शैलेश मटियानी राज्य शैक्षिक पुरस्कार 2021 के तहत निम्न में से कितने शिक्षक नवा, नवाजे जाएंगे? तो वो कितने नवाजे गए यहाँ पर? 18। तो शैलेश मटियानी राज्य शैक्षिक पुरस्कार 2021 18 शिक्षकों को यहाँ पर इस सम्मान से सम्मानित किया गया। क्वेश्चन नंबर 32 है, पोलिश ओपन बैडमिंटन में स्वर्ण व रजत पदक निम्न में से किसने जीता? तो ये जीता अनुपमा व अदिति ने। जो पोलिश ओपन बैडमिंटन में स्वर्ण और रजत पदक जीता है अनुपमा और अदिति ने। तो ये 24 से 27 मार्च को अल्मोड़ा में आयोजित किया गया था और यहाँ पर अनुपमा ने स्वर्ण पदक और अदिति ने यहाँ पर रजत पदक जीता। क्वेश्चन नंबर 23 है, हाल ही में एशियन जू जित्सु चैंपियनशिप में कांस्य पदक निम्नलिखित में किसने जीता? तो कांस्य पदक जीता है शिवानी गुप्ता ने। एशियन जू जित्सु चैंपियनशिप में कांस्य पदक शिवानी गुप्ता ने अपने नाम किया। क्वेश्चन नंबर 34 है, हाल ही में किसने नौवीं Indian open race walking championship में स्वर्ण पदक हासिल किया? तो यह है सचिन बोहरा। तो नौवीं Indian open race walking championship में सचिन बोहरा ने स्वर्ण पदक अपने नाम किया। क्वेश्चन नंबर 35 है, ऊर्जा व जलवायु सूचकांक 2022 रिपोर्ट के अनुसार बड़े राज्यों की श्रेणी में उत्तराखंड कौन से स्थान पर रहा है? तो उत्तराखंड रहा यहां पर पांचवें स्थान पर।
तो देश के बड़े राज्यों के ऊर्जा और जलवायु सूचकांक 2022 की रिपोर्ट के अनुसार उत्तराखंड पांचवें स्थान पर रहा है। पहले स्थान पर रहा है गुजरात, फिर दूसरा है केरल और तीसरे स्थान पर रहा है पंजाब। क्वेश्चन नंबर 36 है, प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना की लक्ष्य प्राप्ति में उत्तराखंड का कौन सा जिला अव्वल रहा? तो प्रधानमंत्री जो है मातृ वंदन योजना, तो इसमें उत्तराखंड का कौन सा जिला अव्वल रहा है? तो ये जिला रहा है देहरादून। तो देहरादून रहा है पहले स्थान पर, दूसरे स्थान पर रहा है चंपावत और तीसरे और चौथे स्थान पर रहा है बागेश्वर और उधम सिंह नगर। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, हाल ही में उत्तराखंड के नए राज्य सूचना आयुक्त बने हैं। तो उत्तराखंड के नए राज्य सूचना आयुक्त कौन बने हैं? तो ये बने हैं अर्जुन सिंह। तो नए राज्य सूचना आयुक्त बने हैं अर्जुन सिंह। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, निम्न में किसको संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो नरेंद्र सिंह नेगी को संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। क्वेश्चन नंबर उनचालीस है, राज्य की कितनी ग्राम पंचायतों को राष्ट्रीय पंचायत सशक्तिकरण पुरस्कार योजना के तहत दीनदयाल उपाध्याय पंचायत सशक्तिकरण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है पांच ग्राम पंचायतों को। तो पांच ग्राम पंचायतों को राष्ट्रीय पंचायत सशक्तिकरण पुरस्कार योजना के तहत जो है दीनदयाल उपाध्याय पंचायत सशक्तिकरण पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ये पांच कौन कौन सी है? इसमें है एक हरिद्वार जिले की औरंगाबाद ग्राम पंचायत है, एक उत्तरकाशी की है मंजियाली ग्राम पंचायत, पौड़ी गढ़वाल की है कोठार ग्राम पंचायत और उत्तरकाशी जनपद की है पेसर ग्राम पंचायत और देहरादून की है केदारवाला ग्राम पंचायत। तो इनका नाम यहाँ पर शामिल किया गया। क्वेश्चन नंबर चालीस है, उत्तराखंड राज्य सरकार ने किस जिले में हाईटेक मधुमक्खी पालन प्रशिक्षण केंद्र बनाने की घोषणा की है? तो यहाँ ये की है चंपावत जिले में। तो उत्तराखंड जो राज्य सरकार है इसने चंपावत जिले में हाईटेक मधुमक्खी पालन प्रशिक्षण केंद्र बनाने की घोषणा की है। दोस्तों जो इसकी ई बुक है इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसमें कंप्लीट 2022 का वार्षिकांक है, तो वहां से आप इसे ले सकते हैं। जो आने वाले एग्जाम में पूरा सार वहां पर आपको दे रखा है, आने वाले एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण होने वाली बुक आपके लिए। क्वेश्चन नंबर 41 है, उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा हाल ही में मैं गंगा बोल रही का लोकार्पण किया, यह किसकी रचना है?
तो ये रचना है डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक। तो डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक की रचना है मैं गंगा बोल रही, और इसका लोकार्पण किया है पुष्कर सिंह धामी और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, हाल ही में गढ़वाली फिल्म है मेरो गांव नई दिल्ली के गढ़वाल भवन में रिलीज की गई। इस फिल्म के निर्देशक हैं, तो इस फिल्म के निर्देशक हैं अनुज जोशी। तो अनुज जोशी की फिल्म है गढ़वाली फिल्म है मेरो गांव, और ये पहाड़ में जो आम जनमानस है तो इनके जीवन से जुड़ी वास्तविकता को इस फिल्म में दर्शाया गया है। मेरो गांव फिल्म का नाम है और अनुज जोशी इनके इस फिल्म के निर्देशक। क्वेश्चन नंबर 43 है, हाल ही में नई शिक्षा नीति लागू करने वाला देश का पहला राज्य होगा। तो पहला राज्य कौन है जिसने नई शिक्षा नीति लागू की है? तो है उत्तराखंड। तो उत्तराखंड ने न्यू एजुकेशन पॉलिसी लागू करने वाला पहला राज्य बना। क्वेश्चन नंबर 44 है, उत्तराखंड में निम्न में से किस धाम को न्यूयॉर्क की तर्ज पर हॉट सिटी बनाया जाएगा? तो ये केदारनाथ धाम को न्यूयॉर्क की तर्ज पर हॉट सिटी बनाया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 45 है, परिवहन मंत्रालय की ओर से जारी रिपोर्ट के अनुसार सड़क हादसों में उत्तराखंड देश में किस स्थान पर है? तो उत्तराखंड देश में है तेईसवें स्थान पर। और ये रिपोर्ट किसकी है? परिवहन मंत्रालय की रिपोर्ट जो जारी की गई, तो इसमें उत्तराखंड तेईसवें स्थान पर है। नंबर 46 है, उत्तराखंड उच्च न्यायालय के नए मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? तो उत्तराखंड जो उच्च न्यायालय है तो इसके मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? तो ये हैं विपिन सांघी। तो विपिन सांघी उत्तराखंड उच्च न्यायालय के नए मुख्य न्यायाधीश बन गए हैं। तो विपिन सांघी क्या है? उच्च न्यायालय के बारहवें, तो बारहवें मुख्य न्यायाधीश ये बन गए हैं। और ये इन्होंने किसका स्थान लिया है? तो संजय कुमार। तो इससे पूर्व कौन थे यहाँ पर? संजय कुमार थे, और जिसका स्थान लिया है विपिन सांघी ने। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, हाल ही में उत्तराखंड की सविता कंसवाल ने दुनिया की सबसे ऊंची सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट पर तिरंगा फहराया, यह किस जिले की निवासी हैं? तो सविता कंसवाल है उत्तरकाशी जिले की निवासी। तो उत्तरकाशी जिले में है लोंथरू गांव, तो लोंथरू गांव की निवासी है सविता कंसवाल, और इन्होंने दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट पर तिरंगा फहराया। क्वेश्चन नंबर 48 है, निम्न में से किस राज्य में देश का पहला लिक्विड मिरर टेली, टेलीस्कोप स्थापित किया गया है?
तो किस राज्य में किया गया है पहला लिक्विड मिरर टेलीस्कोप स्थापित? तो सही जवाब इसका उत्तराखंड में। तो उत्तराखंड में पहला लिक्विड मिरर टेलीस्कोप स्थापित किया गया है देश का। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 49, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण ने राज्य के किस जिले में राज्य आपदा प्रबंधन संस्थान खोले जाने की सिफारिश की है? तो ये सिफारिश की है चमोली में। तो जो राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण है इसने राज्य के चमोली जिले में आपदा प्रबंधन संस्थान खोले जाने की सिफारिश की है। क्वेश्चन नंबर 50 है, उत्तराखंड फूड ग्रेन एटीएम योजना शुरू करने वाला कौन सा राज्य होगा? तो उत्तराखंड होगा फूड ग्रेन जो एटीएम योजना शुरू करने वाला तीसरा राज्य। इससे पहले ये योजना कहाँ कहाँ चल रही है? उड़ीसा और हरियाणा में। तो उड़ीसा और हरियाणा में जो ये उत्तराखंड जो ये फूड ग्रेन एटीएम योजना है ये चल रही है और इसके बाद अब ये तीसरा राज्य बनेगा उत्तराखंड। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, हाल ही में जारी उपभोक्ता मूल्य सूचकांक में उत्तराखंड महंगाई दर के मामले में देश में कौन से स्थान पर है? तो उत्तराखंड यहाँ पर महंगाई दर के मामले में पंद्रहवें स्थान पर, तो पंद्रहवें स्थान पर है उत्तराखंड। क्वेश्चन नंबर बावन है, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने राज्य में किस जगह पर point civil military training programme का शुभारंभ किया? तो इन्होंने किया था मसूरी में। ये ऑप्शन इसका सही जवाब है। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, हाल ही में मैजिक बुक ऑफ रिकॉर्ड में किसका नाम दर्ज हुआ? तो मैजिक बुक ऑफ रिकॉर्ड में किसका नाम दर्ज हुआ? तो नरेंद्र मेहरा का नाम दर्ज हुआ मैजिक बुक ऑफ रिकॉर्ड में। तो कहाँ के हैं ये? तो जो नरेंद्र मेहरा ये नैनीताल जिले के निवासी हैं और इन्होंने एक पौधा जो 25 केजी हल्दी उत्पादित करता है, जिसने 25 किलो हल्दी उत्पादित किया, तो इसके लिए इन्होंने राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया। क्वेश्चन नंबर चौवन है, निम्नलिखित में मधुग्राम के नाम से प्रसिद्ध गांव है। तो मधुग्राम के नाम से कौन सा गांव प्रसिद्ध है? तो ज्योली गांव, बी ऑप्शन। तो ज्योली गांव है मधुग्राम के नाम से प्रसिद्ध। और ये जो ग्राम है ये कहाँ पर है? तो नैनीताल जिले में का ये गांव है। तो नैनीताल जिले का गांव है ज्योली गांव, जो कि मधुग्राम के नाम से प्रसिद्ध है।
यहाँ पर क्या है, हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक शुद्ध शहद मिलता है। क्वेश्चन नंबर पचपन है, फिफ्टी फाइव, वन अनुसंधान केंद्र की रिसर्च टीम ने उत्तराखंड के किस जिले में पहली बार कीटभक्षी पौधे को खोजा है? तो कीटभक्षी पौधे को खोजा है चमोली जिले में। तो उत्तराखंड का जो चमोली जनपद है, तो यहाँ पर इन्होंने पहला कीटभक्षी पौधे की खोज की है, जो एक दुर्लभ प्रजाति है और जिसका जो वैज्ञानिक नाम है यूट्रिकुलेरिया फर्सिलेटा। और जो ये पौधा है वो ज़्यादातर क्या है, बिल्कुल साफ पानी में ये पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर छप्पन है, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान एनआईटी उत्तराखंड श्रीनगर ने राष्ट्रीय संस्थान रैंकिंग फ्रेमवर्क एनआईआरएफ में कौन सा स्थान हासिल किया? तो एनआईटी श्रीनगर ने किया है एक सौ इकतीसवां स्थान। तो ये वाला ऑप्शन इसका सही है। तो एक सौ इकतीसवां स्थान इन्होंने हासिल किया। और लगभग इंजीनियरिंग कॉलेज के कितने यहाँ पर कॉलेज शामिल होते हैं, तो पंद्रह हजार, तो लगभग पंद्रह हजार से अधिक कॉलेज यहाँ पर शामिल होते हैं, जिसमें एक सौ इकतीसवां स्थान मिला है एनआईटी उत्तराखंड, एनआईटी श्रीनगर को। क्वेश्चन नंबर सत्तावन है, निम्नलिखित में से केंद्र की नई शिक्षा नीति लागू करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है? तो ये बन गया है उत्तराखंड। ये पहले भी आ गया है क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन है, एशियन कुश्ती 2022 चैंपियनशिप में भारत के लिए कांस्य पदक किसने जीता? तो कांस्य पदक जीता है एशियन कुश्ती 2022 चैंपियनशिप में तन्नू मलिक ने। तन्नू मालिक ने तन्नू मलिक ने यहाँ पर कांस्य पदक जीता है। क्वेश्चन नंबर 59 है, नेशनल ताइक्वांडो चैंपियनशिप में नमन मल ने कौन सा पदक प्राप्त किया? तो नमन जो मल है इन्होंने कौन सा पदक प्राप्त किया है? तो इन्होंने प्राप्त किया है स्वर्ण पदक। ये जो नमन मल है ये कहाँ के? मसूरी केंद्रीय विद्यालय के छात्र हैं नमन मल। क्वेश्चन नंबर साठ है, उत्तराखंड में हर घर तिरंगा अभियान के तहत कितने घरों में तिरंगा फहराया गया? तो ये फहराया गया बीस लाख घरों में। क्वेश्चन नंबर इकसठ है, हाल ही में बियॉन्ड द मिस्टी वेल पुस्तक का विमोचन किसने किया गया और यह पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये पुस्तक लिखी गई है अनुराधा सॉरी आराधना जौहरी। तो आराधना जौहरी के द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है बियॉन्ड द मिस्टी वेल। अब ये पुस्तक का जो विमोचन किया है तो मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने। और ये पुस्तक किससे संबंधित है? तो जो देवभूमि उत्तराखंड है तो इसके पौराणिक मंदिर का विवरण इसमें मिलता है।
और इस पुस्तक का नाम है beyond the mystical temple tales of Uttarakhand और इसका विमोचन देहरादून में किया गया सीएम पुष्कर सिंह धामी के द्वारा। और इसकी जो लेखिका हैं जिन्होंने ये लिखी है आराधना जौहरी। क्वेश्चन नंबर बासठ है, राज्य के किस विश्वविद्यालय ने ईआरपी सिस्टम लागू किया? तो कौन सा विश्वविद्यालय है जिसने ईआरपी सिस्टम लागू किया है? तो यह है कुमाऊं विश्वविद्यालय। ईआरपी सिस्टम बोले तो इंटरप्राइजेज रिसोर्स प्लानिंग, ईआरपी की फुल फॉर्म है। इसमें क्या है, सारी चीजें वहीं पर आती है कि छात्रों का, टीचरों का जो भी सारा डेटा है वो किसी एक जगह पर एक सिस्टम में वहां पर सर्वर में डाला जाता है। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, उत्तराखंड के किस जिले में देश की पहली टरबाइन रनर स्थापित की गई? तो ये की गई टिहरी जिले में। जो टिहरी बांध परियोजना है तो ये देश की पहली और दुनिया की तीसरी, तो देश में पहली है और दुनिया की तीसरी टरबाइन रनर स्थापित यहाँ पर की गई है। और इससे पहले जो टरबाइन रनर है ये फ्रांस और स्विट्जरलैंड, इन दो जगह पर ये थी और अब आ गई है जो एशिया का सबसे बड़ा बांध है टिहरी बांध। क्वेश्चन नंबर चौसठ है, उत्तराखंड के किस जिले के ताम्र उत्पाद को जीआई टैग मिला? तो किस जिले के ताम्र जो उत्पाद है उसको जीआई टैग मिला है? तो ये मिला है आपका अल्मोड़ा जनपद। तो अल्मोड़ा जनपद की जो ताम्र है इसको मिला है जीआई टैग। जीआई टैग बोले तो जियोग्राफिकल इंडिकेशन, और अल्मोड़ा को ताम्र नगरी के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि यहाँ पर लगभग 400 साल पुराना कारोबार ताम्र का होता है, तांबे का। और इससे जो तांबा है इसको मिलेगी यहाँ पर भौगोलिक पहचान और ये उसके नाम से जाना जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, हाल ही में स्यूनराकोट का प्राचीन नौला राष्ट्रीय महत्व का प्राचीन स्मारक घोषित किया गया, यह किस जिले में है? तो स्यूनराकोट का प्राचीन नौला जिसे राष्ट्रीय महत्व का प्राचीन स्मारक घोषित किया गया, तो यह है आपका अल्मोड़ा जिले में। तो स्यूनराकोट का जो प्राचीन नौला है यह अल्मोड़ा जिले में है। क्वेश्चन नंबर छियासठ है, देहरादून से मसूरी के लिए प्रस्तावित रोपवे एशिया का दूसरा सबसे बड़ा रोपवे होगा, इस रोपवे की लंबाई कितनी है? इस रोपवे की लंबाई है 5.5 किलोमीटर। क्वेश्चन नंबर सड़सठ है, हाल ही में पौराणिक पैदल मार्ग पर आधारित डॉक्यूमेंट्री और पुस्तक वॉकिंग टू द गॉड का विमोचन किसने किया? तो ये किया मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, केंद्र सरकार के अनुसार उत्तराखंड में पर्वतारोहण से होने वाली आय का कितने प्रतिशत हिस्सा उत्तराखंड को मिलेगा? तो उत्तराखंड को मिलेगा यहाँ पर 25% का हिस्सा। जो उत्तराखंड में पर्वतारोहण से होने वाली आय होती है तो 25% मिलेगा उत्तराखंड को।
क्वेश्चन नंबर 69 है, हाल ही में राज्य में कहां पर 26वें नेशनल स्पोर्ट्स क्लाइंबिंग चैंपियन की शुरुआत होगी या चैंपियन की शुरुआत की गई 2022 की, तो ये की गई यहाँ पर उत्तरकाशी में। क्वेश्चन नंबर 70 है, निम्नलिखित में राष्ट्रपति जी ने शौर्य पुरस्कार से किसे सम्मानित किया? तो शौर्य पुरस्कार किसे मिला? तो देवेश जोशी को यहाँ पर शौर्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो जो देवेश जोशी हैं यह पिथौरागढ़ जनपद के निवासी हैं और भारतीय सेना में कमीशन प्राप्त कैप्टन हैं ये देवेश जोशी। तो इनको उनके अदम्य साहस और कुशल नेतृत्व के लिए स्वतंत्रता दिवस पर इन्हें शौर्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो स्वतंत्रता दिवस पर राष्ट्रपति जी के द्वारा इन्हें शौर्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अब ये इन्हों क्यों मिला है? तो इन्होंने जो ऑपरेशन त्रिकूट है, तो कहाँ चला था ये ऑपरेशन त्रिकूट? झारखंड में, झारखंड के देवघर में। तो रोपवे में फंसे 21 पर्यटकों की इन्होंने जान बचाई, तो जिसके लिए इन्हें यहाँ पर शौर्य पुरस्कार प्राप्त किया, प्राप्त हुआ। क्वेश्चन नंबर 71 है, भारत की पहली कॉमर्शियल वेधशाला उत्तराखंड के किस क्षेत्र में स्थापित की जाएगी? तो ये की जाएगी गढ़वाल मंडल में। क्वेश्चन नंबर 72 है, उत्तराखंड में एशिया का सबसे लंबा वन्यजीव गलियारा बनाया जा रहा है, जिसकी लंबाई होगी, तो इसकी लंबाई है 12 किलोमीटर, इसकी लंबाई होगी। एशिया का सबसे लंबा वन्यजीव गलियारा। क्वेश्चन नंबर 73 है, उत्तराखंड के कितने जिलों में क्रिटिकल केयर सेंटर खोले जाएंगे? तो ये खोले जाएंगे 7 जिलों में। तो 7 जिलों में कहां कहां खोले जाएंगे, कौन कौन से हैं? तो चंपावत है, बागेश्वर, नैनीताल, चमोली और पौड़ी और रुद्रप्रयाग, इसके साथ उत्तरकाशी में। तो इन जिलों में क्रिटिकल सेंटर खोले जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 74 है, हाल ही में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने उदीयमान खिलाड़ी उन्नयन योजना शुरू की, यह किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है आपकी खेल से। तो खेल से संबंधित है उदीयमान खिलाड़ी उन्नयन योजना, जिसमें क्या है, 8 से 14 वर्ष तक के जो खिलाड़ी होंगे इनको प्रत्येक माह 1500 रुपए छात्र छात्रवृत्ति इन्हें प्रदान की जाएगी। क्वेश्चन नंबर 75 है, राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार के लिए राज्य के प्रदीप नेगी का चयन हुआ, वे किस जिले से संबंधित हैं? राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार, तो प्रदीप नेगी का जो चयन हुआ तो ये किस जिले से संबंधित है? तो ये आपके पौड़ी गढ़वाल जिले से संबंधित। क्वेश्चन नंबर 76 है, राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो एनसीआरबी की ओर से वर्ष 2021 की रिपोर्ट में चोरी हुई संपत्ति सामान की रिकवरी में उत्तराखंड पुलिस को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? तो उत्तराखंड पुलिस को मिला है पहला स्थान। रिपोर्ट किसकी है? एनसीआरबी। क्वेश्चन नंबर 27 है, हाल ही में शिक्षक दिवस पर अंतर्राष्ट्रीय ओएसिस वर्ल्ड अवार्ड से किस शिक्षक को सम्मानित किया गया? तो ये किया गया है डॉक्टर लाखीराम डंगवाल को। तो डॉक्टर लाखीराम डंगवाल को शिक्षक दिवस पर अंतर्राष्ट्रीय एसो अंतर्राष्ट्रीय ओएसिस वर्ल्ड अवार्ड से सम्मानित किया गया। ये कहाँ के हैं? हेमवंती नंदन बहुगुणा है, केंद्रीय विश्वविद्यालय बादशाही खोल परिसर टिहरी गढ़वाल में। तो वहाँ ये क्या है, वनस्पति विभाग के, वनस्पति विभाग में ये क्या है, कार्यरत हैं डॉक्टर लाखीराम डंगवाल। और इन्हें शिक्षक दिवस पर ओएसिस ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूट के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय ओएसिस वर्ल्ड अवार्ड से सम्मानित किया गया। क्वेश्चन नंबर 78 है, राज्य में कहां पर पहली बार वन्यजीवों के मूवमेंट के लिए अंडरपास बनाया गया या बनाया जाएगा? तो ये बनाया जाएगा कुमाऊं में। क्वेश्चन नंबर 79 है, मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने किस जिले में काली नदी पर प्रस्तावित 110 metre span double lane motor पुल मोटर पुल का शिलान्यास किया है? तो इन्होंने क्या ये पिथौरागढ़ में, तो पिथौरागढ़ में जो मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी है, इन्होंने काली नदी पर 110 metre span double lane motor पुल का शिलान्यास किया है। तो ये पुल धारचूला जो पिथौरागढ़ में है के मल्ला छारछुम में भारत और नेपाल के बीच। क्वेश्चन नंबर 80 है, राज्य परिवहन विभाग बाहर से आने वाले कॉमर्शियल और निजी वाहनों से कितने प्रतिशत ग्रीस सेस लेगा? तो ये लेगा एक परसेंटेज का ग्रीस सेस लेगा। 81 उत्तराखंड राज्य में बाल लिंगानुपात कितना है? तो ये है आपका 984, नौ सौ चौरासी। तो नौ सौ चौरासी बाल लिंगानुपात है जो कि 0 से 5 आयु वर्ग के बच्चों पर लिया जाता है, इन पर सर्वेक्षण किया जाता है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, सॉरी बयासी है, अड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार समारोह में किस राज्य को मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट का पुरस्कार मिला? तो ये मिला उत्तराखंड राज्य को अड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म, फिल्म पुरस्कार समारोह में मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट का पुरस्कार मिला।
और ये दिया राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट का अवार्ड उत्तराखंड को दिया गया। और ये किसने लिया है? तो बंशीधर तिवारी द्वारा ये प्राप्त किया गया। क्वेश्चन नंबर 83 है, राष्ट्रीय स्वच्छता सर्वेक्षण 2022 में उत्तराखंड के कितने निकायों को पुरस्कार दिया गया? तो उत्तराखंड के 6 निकायों को ये पुरस्कार दिया गया। कौन कौन से 6 निकाय? डोईवाला है, लंढौर कैंट है, नरेंद्र नगर, रामनगर, देहरादून नगर निगम है और हरिद्वार नगर निगम। तो इन स्थानों का ये चयन हुआ है। क्वेश्चन नंबर 84 है, वर्ष 2022 में राज्य के प्रतिष्ठित लेखक पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो ये किया गया कैप्टन कुणाल को। वर्ष 2022 में प्रतिष्ठित लेखक पुरस्कार से कैप्टन कुणाल को सम्मानित किया गया। तो इनका एक उपन्यास है journey to the next level के लिए दिया गया। कौन सा है? Journey to the next level, ठीक है, तो journey to the next level के दिया गया है। और ये महाभारत युद्ध से प्रेरित है, जिसमें कि मृत्यु के बाद के जीवन पर यह आधारित है। क्वेश्चन नंबर 85 है, राज्य के किस व्यक्ति को देश का दूसरा सीडीएस नियुक्त किया गया? तो ये किया गया अनिल चौहान को। तो अनिल चौहान को देश का दूसरा सीडीएस नियुक्त किया गया। तो लेफ्टिनेंट अनिल चौहान है और इन्हें अगले chief of defence staff CDS बोले तो के रूप में नियुक्त किया गया। क्वेश्चन नंबर 86 है, उत्तराखंड राज्य को पर्यटन मंत्रालय भारत सरकार द्वारा बेस्ट एडवेंचर टूरिज्म डेस्टिनेशन और पर्यटन के सर्वांगीण विकास के लिए कौन सा पुरस्कार प्रदान किया गया? तो ये किया गया पहला, ए ऑप्शन इसका सही जवाब है। और ये पुरस्कार किसने प्राप्त किया? तो जो प्रदेश के पर्यटन और संस्कृति मंत्री है, तो कौन है? सतपाल महाराज। तो सतपाल महाराज द्वारा ये पुरस्कार प्राप्त किया गया और ये दिया उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने। जगदीप धनखड़ द्वारा ये पुरस्कार दिया गया और सतपाल महाराज ने इसे लिया। क्वेश्चन नंबर 87 है, राज्य के किस जिले की सैफाली नीदरलैंड में अमेरिका की राजदूत बनी? तो अमेरिका की राजदूत बनी तो ये कहाँ की है? तो हरिद्वार जनपद की है। क्वेश्चन नंबर 88 है, राज्य सरकार प्रदेश के खिलाड़ियों को कितने प्रतिशत आरक्षण देने के लिए अध्यादेश लाने का विचार करेगी? तो यह है आपकी कितना आ, करेगी? तो 4%। बी ऑप्शन इसका सही जवाब है।
अब जो उत्तराखंड के जो खेल मंत्री है वो कौन है? रेखा आर्य। और उत्तराखंड के खिलाड़ियों को चार प्रतिशत का आरक्षण देने के लिए सरकार यहाँ पर अध्यादेश लाने पर विचार करेगी। क्वेश्चन नंबर 89 है, राज्य सरकार ने ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने पर पुरस्कार के रूप में कितने रुपए की धनराशि देने की घोषणा की है? तो कितनी की है? दो करोड़। तो दो करोड़ रुपए की धनराशि देने की घोषणा की है जो यहाँ पर स्वर्ण पदक जीतेगा। क्वेश्चन नंबर नब्बे है, हाल ही में किसे एशिया बुक ऑफ रिकॉर्ड से सम्मानित किया गया? तो एशिया बुक ऑफ रिकॉर्ड से सम्मानित किया गया है तीरथ सिंह रावत को। तो उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हैं तीरथ सिंह रावत, तो इन्हें एशिया बुक ऑफ रिकॉर्ड से सम्मानित किया गया। ये सम्मान उन्होंने उन्हें किस लिए दिया गया? उनके राजनीति और सामाजिक क्षेत्र में योगदान के लिए दिया गया तीरथ सिंह रावत को एशिया बुक ऑफ रिकॉर्ड से सम्मानित। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे है, शैलेश मटियानी पुरस्कार से कितने शिक्षकों को सम्मानित किया गया? तो ये किया गया थर्टी नाइन। और ये सम्मान किसके द्वारा प्रदान किया गया? तो जो राज्यपाल है लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह। तो शिक्षक के शिक्षक दिवस के अवसर पर थर्टी नाइन शिक्षकों को शैलेश मटियानी राज्य शैक्षिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया। क्वेश्चन नंबर बयानबे है, किस राज्य सरकार ने उच्च शिक्षा में व्यापक सुधार के लिए समर्थ ई गवर्नेंस पोर्टल का शुभारंभ किया है? तो ये किया है उत्तराखंड सरकार ने समर्थ ई गवर्नेंस पोर्टल का शुभारंभ। और ये किसके लिए किया गया है? उच्च शिक्षा में सुधार के लिए। क्वेश्चन नंबर 93 है, मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने हाल ही में कहां के लिए हेली सेवा का शुभारंभ किया? तो हेली सेवा का शुभारंभ कहां के लिए किया गया है? तो देहरादून से अल्मोड़ा के लिए। क्वेश्चन नंबर 94 है, नीति आयोग ने किस जिले को भारत का सर्वश्रेष्ठ आकांक्षी जिला घोषित किया है? तो ये किया है हरिद्वार जनपद को, भारत का सर्वश्रेष्ठ आकांक्षी जिला। क्वेश्चन नंबर 95 है, उत्तराखंड उत्पादों के लिए जीआई बोर्ड बनाने वाला देश का कौन सा राज्य होगा? तो जो जीआई बोर्ड बनेगा, जियोग्राफिकल इंडिकेशन बोर्ड, तो उत्तराखंड देश का कौन सा राज्य होगा? तो उत्तराखंड देश का पहला राज्य होगा। अभी तक किसी भी राज्य ने जीआई बोर्ड नहीं बनाया है। क्वेश्चन नंबर 96, उत्तराखंड के किस व्यक्ति ने दुनिया का सबसे छोटा गिटार बनाकर लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड बनाया? तो लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड किसने बनाया है? प्रकाश चंद्र उपाध्याय। दुनिया का सबसे छोटा गिटार बनाया इन्होंने, इसके लिए उन्हें लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड में इन्होंने अपना नाम दर्ज कराया। कहाँ के हैं ये? हल्द्वानी के। तो हल्द्वानी के रहने वाले हैं प्रकाश चंद्र उपाध्याय। क्वेश्चन नंबर 97 है, उत्तराखंड के किस जिले में बोटनिकल गार्डन में एक कैक्टस गार्डन बनाया गया। किस जिले में बनाया गया ये? ये बनाया गया नैनीताल जिले में। ठीक है, इस अब तो जो गार्डन बनेगा इसमें लगभग 50 से ज्यादा प्रजातियां होंगी कैक्टस की। क्वेश्चन नंबर 98 है, निम्नलिखित में किसे गृह मंत्रालय medal for excellence in investigation award प्रदान किया? तो यह होगा विशाखा अशोक बधाने को गृह मंत्रालय medal for excellence in investigation award से सम्मानित किया गया। क्वेश्चन नंबर 99 है, स्वतंत्रता दिवस पर उत्तराखंड के कितने पुलिस अधिकारी और कर्मचारियों को राष्ट्रपति पुलिस पदक व पुलिस पदक से सम्मानित किया गया? तो ये किया गया 6 पुलिस अधिकारियों को। क्वेश्चन नंबर 100 है, राज्य में पहली बार स्ट्रीट चिल्ड्रन बेसहारा पुनर्वास नीति को कब लागू किया जाएगा? तो ये लागू कब किया गया? 9 नवंबर को, जो कि उत्तराखंड स्थापना दिवस है। 9 नवंबर को लागू किया गया स्ट्रीट चिल्ड्रन बोले तो बेसहारा पुनर्वास नीति। दोस्तों वैसे तो अभी काफी सारे क्वेश्चन हैं, तो इतने क्वेश्चन लगभग और होंगे, तो वीडियो काफी बड़ी बन गई है, तो उसके लिए हम क्या है इसे अगली वीडियो में एक दूसरी वीडियो बनाएंगे, उसमें और क्वेश्चनों को लाएंगे। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही बहुत है। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।